Very very good morning everyone. Rathore science class में मैं विनीत राठौर अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत अच्छी वैकेंसी की जो उड़ीसा से आई है। और ये उड़ीसा की वैकेंसी बहुत अच्छी है और इसकी लास्ट डेट क्या है, इसमें क्या क्राइटेरिया है, कितनी सैलरी होनी है और किस किस लेवल की वैकेंसी है दोस्तों, इसके बारे में हम लोग विस्तार से जानेंगे। तो ये शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे डाले गए समस्त वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होते रहे। तो दोस्तों देखते हैं कि पहला, पहली वैकेंसी क्या है और ये कहाँ से आई है। तो Odisha coal and power limited से वैकेंसी है और ये गवर्नमेंट वैकेंसी है दोस्तों। इसमें देखिए एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है O C P L H R oblique two thousand two twenty two oblique five. और ये वैकेंसी दोस्तों अनाउंस हुई दो नवंबर को अनाउंस हुई वैकेंसी। इसमें देखिए दोस्तों जो Odisha coal and power limited a government of Odisha company is corporate is operating manager Mohanpur, Mohanpur coal mines in the Sundar, Sundargarh district of Odisha. वहाँ पे कोल माइंस है, वहाँ पे उड़ीसा पे डिस्ट्रिक्ट में, उड़ीसा डिस्ट्रिक्ट में कोल माइंस में। और यहाँ जो वैकेंसी है दोस्तों, vacancy several vacancies are given here. तो फर्स्ट is that पहली वैकेंसी यहाँ का हम बात, बात करते हैं तो हेड ऑफ माइंस है। इसके जो ग्रेड हुआ ई एट ग्रेड का है और मार्केट बेस्ड सैलरी है, एम बी एस सैलरी, एक पोस्ट की यहाँ पे वैकेंसी है। और दोस्तों ये क्या है, अनरिजर्व्ड है। वहीं पे असिस्टेंट मैनेजर सर्वे का ई वन ग्रेड है और सैलरी छप्पन हज़ार एक सौ रुपये से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये के बीच होनी है। और एक पोस्ट है और ये पोस्ट दोस्तों एस टी के लिए है। वहीं पे असिस्टेंट तीसरी पोस्ट है दोस्तों असिस्टेंट मैनेजर के लिए और इसकी सैलरी एक लाख छप्पन हज़ार से, अ, छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक होनी है। और इसके भी जो पोस्ट है दोस्तों एक ही पोस्ट आई है और इसमें भी क्या है एस टी की पोस्ट है। वहीं पे अगर बात करेंगे तो असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस में ई वन ग्रेड की है, सैलरी छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेके एक लाख सतहत्तर हज़ार के बीच में है और इसकी एक पोस्ट है दोस्तों और ये पोस्ट एस सी के लिए है। और वहीं पे ऑफिस असिस्टेंट ये डब्ल्यू थ्री की वैकेंसी है, छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये से लेकर तिरासी हज़ार छः सौ रुपये तक की सैलरी होनी है। और दोस्तों ये दो यहाँ पे दो पोस्ट की वैकेंसी आई है, दो पोस्ट में एक पोस्ट अनरिजर्व्ड है और एक पोस्ट क्या है एस सी बी सी की है। और ये दोस्तों बता दें कि जो इसकी लास्ट डेट है ऑनलाइन फॉर्म भरने की तो वह है तेईस नवंबर, तेईस नवंबर लास्ट डेट है ऑनलाइन फॉर्म भरने की। और last date of receipt of the hard copy application यह है सात बारह, सात बारह तक में आपकी हार्ड कॉपी यहाँ पे इसके सेंटर पे पहुँच जानी चाहिए। और वहीं देखिए जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ दोस्तों वो दो नवंबर से एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है। तो एक तरह से देखा जाए तो वैकेंसी बहुत ही अच्छी है, तो आप चाहे तो ग्रैब कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।